सरकारी टेलीकॉम कंपनी BSNL अब इंफ्रा रिप्लेसमेंट पर फोकस कर रही है और Zee Business से एक्सक्लूसिव बातचीत में BSNL के चेयरमैन और एमडी पी के पुरवार ने कहा है कि कंपनी दरअसल एसेट मोनेटाइजेशन पर काफी ज्यादा काम कर रही है। सुनिए।
BSNL ने जो इशू किया था उसका इनिशियल साइज 1000 करोड़ था और ओवर सब्सक्रिप्शन 7,500 करोड़ तक हम रिटेन कर सकते थे। हमें बहुत खुशी है ये कहने में कि मार्केट ने बहुत बड़ा रिस्पांस, हमें ओवरवेलमिंग रिस्पांस दिया और टोटल हम 17,180 करोड़ से ऊपर की बिड्स हमें रिसीव हुई, जिसमें कि हमने 8,500 करोड़ रुपए अपने पास रिटेन किया और कूपन रेट भी 6.79% के बहुत ही कॉम्पिटिटिव रेट पे आया है।
एसेट मोनेटाइजेशन पर लेटेस्ट क्या अपडेट है, कितना आपने अभी तक क्या क्या आइडेंटिफाई करा है और कितना पैसा आप रेज कर रहे हैं और क्या टारगेट है?
पहली चीज तो जो हमारी एसेट्स हैं उनको हम रेंटिंग करके रिसोर्सेज को कैसे ऑगमेंट कर सकते हैं, इस पे हम काम कर रहे हैं। पिछले साल हमने लगभग 160 करोड़ रुपए अपनी जो लैंड और बिल्डिंग के जो वैकेंट स्पेस थे उसको रेंट पे देके लगभग 160 करोड़ रुपए कमाया था। हमारा इस साल का टारगेट लगभग 250 करोड़ रुपए का है। दूसरा, हम अपनी जो खाली पड़ी लैंड की बैंक्स हैं उनको मोनेटाइजेशन करने का एक प्रपोजल है, जिसमें कि हमने 11 लैंड बैंक्स को आइडेंटिफाई किया है और इन 11 लैंड बैंक्स पे हम काम कर रहे हैं कि इनको हम आउटराइटली सेल करना चाहते हैं, जिससे कि इसके थ्रू हमें जो पैसा मिले और उसको हम अपने नेटवर्क में लगाएं और नेटवर्क को फर्दर इंप्रूव करें।
कब तक एक अपडेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कब हम देखेंगे कि BSNL का 4G पैन इंडिया लॉन्च हो रहा है और आने वाले जो ऑक्शंस कुछ महीनों में जो एंटिसिपेटेड हैं उन्हें, उसमें कितना पार्टिसिपेशन रहेगा और क्या मेजर मार्केट्स पे आपका फोकस रहेगा?
4G सर्विसेज इस पूरी स्ट्रेटजी में एक अहम रोल है और हम सरकार के साथ बैठ के कार्य कर रहे हैं कि 4G सर्विसेज को हम कितनी जल्दी लॉन्च कर सकते हैं। सरकार ने 4G सर्विसेज को लाने के लिए एक कमेटी बनाई थी, उस कमेटी की रिपोर्ट प्राप्त हो गई है जो कि डीओटी उसको एग्जामिन कर रहा है और मैं उम्मीद करता हूं कि जल्दी उस पर निर्णय होगा, जिसकी वजह से हम 4G सर्विसेज बहुत जल्दी लॉन्च कर सकें। BSNL एक चीज में बड़ा क्लियर है कि देश के हित सर्वोपरि है और देश हित में अगर कोई भी तरीके का अपनी नीतियों में बदलाव लाने की आवश्यकता है तो BSNL उन नीतियों में बदलाव लाएगा।